देखिए फ्रेंड्स, आज बनाएंगे हम कड़ी। आप सोच रहे होंगे ये तो काट तो आलू रही हैं और बता रही हैं कड़ी बनाएंगे। हाँ, आज हम कड़ी ही बनाएंगे, वो भी एक अलग तरीके। सभी के यहाँ एक ही चीज़ अलग अलग तरीके से बनाई जाती है। आज मैं कड़ी अलग ही डिफरेंट तरीके से बनाऊंगी। देखिए, पांच आलू लिए हैं और पांच आलू को मैंने इनका छिलका हटा के नए आलू हैं, इन्हें बिल्कुल साफ़ कर लिया। अब लेती हूँ कद्दूकस। कद्दूकस की मदद से इसे कसूँगी आलू को। आलू को अच्छे से कस लेना है। आज आलू की पकौड़ी डालकर कड़ी बनाएंगे। शायद आपने बनाई हो, लेकिन मेरे यहाँ ऐसी ही बनती है कड़ी। ठंड का मौसम है और पकौड़ी कुछ मैं ज़्यादा बनाऊंगी क्योंकि खाने वाले भी हैं। जब ऐसी पकौड़ी बनती हैं तो घर में हमारे में खाते भी हैं। देखिए, कद्दूकस सभी आलू को कद्दूकस कर लिया है। अब इनके लिए साफ़ पानी में दो बार धो लिया है। धो के आलू रख दिए एक साइड में। अब ये धनिया पत्ती है, इन्हें भी बारीक बारीक कट कर लेते हैं। देखिए, धनिया हमारा कट के हो गया है तैयार। इसे भी इस ट्रे में रख देते हैं धनिए को इस तरह से। धनिए के लिए हरी मिर्च, अदरक का टुकड़ा कद्दूकस करना है। हरी मिर्च भी बारीक बारीक कट कर लेते हैं। हरी मिर्च भी कुछ ज़्यादा ही है, कुछ पकौड़ी में डालूँगी, कुछ कड़ी में डालूँगी। ये अदरक का टुकड़ा है, इसे भी कद्दूकस कर लेते हैं। आलू को धो लिया था साफ पानी, अब इनका पानी दबा दबा के सभी निकाल देते हैं इस तरह से हाथ की मदद से, क्योंकि बाद में जब बेसन डालेंगे तभी इसमें बहुत पानी आ जाएगा। अगर ज़रूरत होगी तो हम पानी डालेंगे। अब ये कद्दूकस किया हुआ अदरक भी इसी में ऐड कर देते हैं इस तरह से, और आधी हरी मिर्च जो काटी है वो आधी हरी मिर्च भी इसी में डाल देते हैं, और आधी धनिया पत्ती। ताज़ी धनिया है खेत में अपनी में, उसी में बहुत खुशबू है इसमें। और दो चम्मच बेसन, एक चम्मच हल्दी पाउडर, चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। सभी को मिक्स करते हैं। स्वाद अनुसार नमक सभी के लिए मिक्स करते हैं इसी तरह से अपने हाथ की मदद से। अब देखते हैं इसमें पानी डालने की आवश्यकता होगी तो थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, और नहीं तो ऐसे ही लगता है थोड़ा पानी इसमें डालना पड़ेगा। ज़्यादा पानी ना डालें, नहीं तो फिर बाद में ये पानी छोड़कर बहुत पतला हो जाता है तो पकौड़ी अच्छी नहीं बनती है। ये थोड़ा खुशक ही रहना चाहिए।
इस तरह से इसे मिक्स करके एक साइड में रख देते हैं, जब तक हम अपनी कड़ी को घोल तैयार कर लेते हैं। ये बैटर बनकर हो गया तैयार इस तरह से। अब कड़ी के लिए दो चम्मच ये वाले बेसन लिया है, लगभग सौ ग्राम बेसन है। कड़ी कुछ मैं ज़्यादा बनाऊंगी, चार से पाँच लीटर, चार लीटर कम से कम मट्ठा है। थोड़ा थोड़ा मट्ठा डाल के पहले इसे घोल लेते हैं, अच्छे से फेंट लेंगे इसमें, मतलब कोई डरी ना रहे बेसन की। और इसमें आप कर देंगे मट्ठा ऐड। देखिए इतनी कड़ी बनाऊंगी मैं। कड़ी का घोल हो गया है तैयार। कड़ी को एक साइड में रखते हैं। अब बनाते हैं पकौड़ी। पकौड़ी बनाने के लिए कढ़ाई चूल्हे पर रख दिए, देसी चूल्हे पर बनाएंगे, बाहर ठंड का मौसम है। छोटी छोटी पकौड़ी इसमें तोड़ देंगे, हाथ की मदद से ही बना रही हूँ मैं तो। गांव भैया हम तो अपने देसी अंदाज से बनाता, हम पर चम्मच से वहाँ से बनानी ना आता। इस तरह से छोटी छोटी पकौड़ी बना देंगे। पकौड़ी को पलटेंगे इस तरह से। जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो तब तक इन्हें इसी तरह से सेकना है और अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए। बहुत जल्दी सिक जाती हैं क्योंकि ये कद्दूकस किए हुए आलू, इनमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बस बेसन पकने में ही थोड़ा टाइम लगता है, वैसे ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है। निकाल लेते हैं। पकौड़ी हो गई सिक के तैयार, खाने वाले भी तैयार बैठे हैं। देखिए कितनी अच्छी पकौड़ी बनी है, एकदम एकदम खस्ता कुरकुरी। और बना देते हैं सभी पकौड़ी को इसी तरह से सेक लेते हैं। ये भी निकाल लेते हैं। देखिए पकौड़ी हमारी बनकर हो गई है तैयार। अब इसमें ये एक्स्ट्रा तेल है वो निकाल देते हैं। एक चम्मच डाला है जीरा, चौथाई चम्मच डाली है मेथी और छः से सात डाली है लाल मिर्च साबुत। और इन्हें चला के जो घोल था कड़ी का वो भी इसी में ऐड कर देते हैं। और इसे जब तक अच्छे से उबालना है तब तक इसे ऐसे ही चलाना है हल्के हल्के हाथ से, नहीं तो कड़ी हमारी फट जाएगी। ऐसे ही चलाते रहना है हल्के हल्के हाथ से। ये तेल का टिफिन वाला रख देती हूँ।
ऐसे ही चलाते रहना है इसे। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर बहुत अच्छा आएगा कड़ी का, सफ़ेद सफ़ेद दिखाई ना देगी कड़ी, एकदम बहुत अच्छी चटकीली कड़ी बनेगी। देखिए कड़ी का कलर चेंज हो निकला है। इस तरह से इसे हल्के हल्के हाथ से घुमाते रहना जब तक इसमें अच्छे से उबाल ना आ जाए। देखिए कड़ी का कलर बिल्कुल चेंज हो गया और आग भी थोड़ी धीमी कर दी क्योंकि कड़ी ज़्यादा है, कढ़ाई में उबाल ना आए, नहीं तो बाहर निकल। अब डाल दिया स्वाद अनुसार नमक इस टाइम पे और डाल दिए धनिया पत्ती। इनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है कड़ी में। आपके पास ताज़ी धनिया हो इस टाइम पे तो ज़रूर डालें। देखिए और कड़ी के लिए एक तड़का और तैयार करते हैं। ये चूल्हे में नहीं बनाया था क्योंकि ये तड़का फैन काला हो जाता। गैस का फ्लेम मीडियम है, लो है बिल्कुल। अब इसमें ये कटी हुई हरी मिर्च और जो थोड़ी सी राई राई डाल दी और थोड़ी सी हींग, आधी चम्मच। हींग की खुशबू कड़ी में बहुत अच्छी आती है, इतनी डाली है इसमें हींग। और देखिए हमारा तड़का हो गया है तैयार। अब कड़ी में जाके इसे भी लगा देते हैं। कड़ी उबल के बाहर आ रही थी तो थोड़ी सी कड़ी इसमें से बाहर निकाल दी और थोड़ी देर बाद इसमें ऐड कर देंगे और डाल देते हैं पकौड़ी। देखिए तड़का लग गया। अब इसमें ये पकौड़ी हैं, ये भी इसी में ऐड कर देते हैं क्योंकि थोड़ी ये मुलायम हो जाएंगे, बहुत कुरकुरारी पकौड़ी बनी हुई है। इसी तरह से ये भी इसी में ऐड कर दिए हैं। <clears throat> अब इसमें अच्छे से उबाल आने देते हैं कड़ी में। देखिए कम से कम आठ से दस मिनट तक हल्की मीडियम आंच पे ऐसे ही हिलाते हुए इसे पकना है, तभी इसमें टेस्ट अच्छा आता है। और मठा ताज़ी हो तो कड़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। और फ्रेंड्स अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जो आने वाली वीडियो उनकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें और जो मैं गांव की इजी रेसिपी आ शेयर करती हूँ वो भी आपको मिल सकें, गांव की देसी रेसिपी। देखिए कड़ी में उबाल आ रहा है, कड़ी बाहर निकलने की कोशिश कर रही है तो इसे थोड़ी सी इसमें से वो भी कड़ी हमने जो निकाली थी वो भी इसी में ऐड कर दी, वो भी हल्के हल्के इसी में पक जाएगी। कड़ी कुछ मेरे घर में ज़्यादा ही बनती है, जब भी बनाती हूँ तो कड़ी कुछ मैं ज़्यादा ही बनाती हूँ। देखिए अच्छे से उबाल आ रहा है कड़ी में। इसी तरह से बिल्कुल चार से पाँच जैसे मतलब पपड़ी सी बन रही ऊपर ये बन जाए, उसके बाद कड़ी को अलग करें, ऐसे ही बनने दें। देखिए कड़ी बनकर हो गई है अब हमारी बिल्कुल तैयार। अब कड़ी को एक बर्तन में निकाल लेते हैं हम इस पैन की मदद से। देखिए आप भी बनाइए, खाइए और देहाती रेसिपी। राधे राधे।